जनता मागे जवाब मामले साहित तीन सो के पार जाचते हैं दोसी हो कुरिंटाइन सेंटर में अब बेवस्थाओं के चलते मरीजों की मौत बीजेपी को सरकार पर सवाल उठाने का मौका दे रहे वहीं इन सब के बीच अप्रदेश में भूपे सरकार ने बड़ा प्रसासनिक खेल बदल भी कर दिया है पजास से ज़्यादा आई एस अपसर इधर से उधर हुए है हलाकि सरकार ने इसे रूटीन प्रसासनिक पर किया बताया है लेकिन विपक्स इसे अलग तरीके से लेकर सरकार पर तंच कस रहा है बीजेटी के मताबिक करोना संकट में जिला कलेक्टरों को बदलने से कुछ नहीं होगा सरकार को कॉरंटाई सेंटर्स में बवस्थाएं बहतर करनी होगा लेकिन सवाल ये है कि जब सरकार इसे समान टक्या बता रही है तो फिर बीजेटी का ट्रांसपर पर सवाल उठाना कितना जाया चाहे सवाल ये भी है कि ट्रांसबी के दौरान जंबो तबादले करने से क्या प्रसाचित ब्यवस्था पर नकार आत्मक प्रहाण नहीं पड़ेगा इस पर आज बिस्तार से बात होगी साथ ही हम रूख मंद्प्रदेश कम ही करेंगे जहां फिलहाल तो करोना करकाहर है लेकिन जैसे ही हालात कुछ ठीक होंगे वैसे ही राज्य की 24 बिधानसवा सीटों पर उप्चुनाओं की जंग सुरू हो जाएगे इस बार असली पतिष्था पूर मुक्षमंत्री कमलनाथ और कांग्रेस से बीजेपी में सामिल हुए जोत्रय सिंध्या की ताओं पर लेगी है और ये उप्चुनाओं के परिडाम से ही ये साफ हो सकेगा कि पूर मुक्षम्त्री कमलनाथ की प्रतिष्था इसे में गईएगी है क्योंकि उनकी सरकार दल बदल कर के कारण ही गिरी थी हलाक उन्हें भरोसा है कि उप्चुनाओं के बाद फिर से कांग्रेश की सरकार बनेगी फैर प्रदेश में उप्चुनाओं की जन्ग कैसे रहेगी इस पर हम हर रोज अलग-अलग बिधान स्वाओं की बात कर रहे हैं ऐसे में आज हम आपको भिंड जिलेके महगाओं भिधान स्वाच्छे तर लेका चलेंगे और जानेंगे यहां के हर सियासी समीकरण के बादे में लेकर सुरुआ चप्टिस गर्द के साथ जहां तवादत उपर तकरार है तो चप्टिस गर्द भूपेश सरकार ने मंगलवार को 22 सीलों के कलेक्टर समेथ एक साथ 56 आईए सबसरों के तवादले किये वही बरी संख्या में हुए तवादलों पर बिपक्षने तंच कसा है और सरकार पर आरोप लगाया है कि वह तवादला उद्योग चला रही है विपक्ष ने करोना के बढ़त ने मामलों के बीच तवादलों के आउचित पर भी सवाल उठाए वहीं सरकार ने यसे एक रूटीन पुसास की प्रकिया बताते हुए बिपक्ष के आरोपों को सीरे से रटाप लिए यसी भी से पर विस्तार से चर्चा करें चलिए उसके पहले हम दिखाते हैं आपको एक फोटीन रिखो कि इस गड़ में कोरोना कहर के बीच बड़ी जंख्या में अधिकालियों के तबादले 25 जिलों के बजले गए का लेक्टर काई जिलों के जिला पंचायत पीचिए ओभी बजले मंत्रार में पदस्त आईएस अधिकालियों के प्रभार में भी बजला आओ बड़ा सवार प्रांसपर बर बीजेपी का सवाल उठाना कितना चायज 36 गर में कोरोना के तेजी से बड़ते केसों के बीच भुपरिश सरकार ने परिसंख्या में आई एस अधिकारियों के तबादले किये जो विपक्ष को रास नहीं आ रही और उसमें इस लेकर सरकार पर तंज कसा है सरकार को कॉरंटाइन सेंटर्स की विवस्था सुधारने पर ठान देना चाहिए जबकि सांसत उनी सोनी ने कहा कि राज के अंदर प्रशाशनिक आराज़ता शिपाही से लेकर कलेक्टर तक को नहीं मालूम रहता कि वह कितने दिन तक अपने पत पर रहेगा एदर मंत्री शिप दहरिया ने वेपक्ष के सवालों को निरत्थक पताते उने कहा कि इसका बादला किया जाना प्रशाशन की समान प्रक्रिया और इसका कोरोना से कोई संबन्ने नहीं जो जिस प्रगार से क्रेसिस पढ़ रहा है चत्ति गड़ खालत बद से बत्तर होती जारी है इसके लिए ध्यान दे कलेक्टर को अड़ा देने से विवस्ता में सुधार नहीं आता 36 गड़ के अदर अधिकारी का राज़कता है एक सिफाही को नहीं मालूम मैं किद्रे दीन रहूंगा और टी आई और एस्पी को तो आप छोड़ भी है ट्रांसफर से कोरोना का संक्रमण का कहीं कोई सब्मन नहीं है उद्योग नहीं है ये सामान अनिप्रक्रिया है जहां ज़िवाट होती है तबादले किये जाते है रुपाद किते तमाम आरोपों के बीच एक बात ये भी है कि आईये सदिकारियों कि तवाद ने मार्च ने विधान सवासत के बात किये जाने पर लेकिन कोरोना संकट और लॉक्डाउन की चलते तवादनों को रोप दिया गया था अगर आप इस तहर से बीचे एक सब्ता में कोरोना संक्रमर के मामलों में तेजी आई है ऐसे में चम्बो तवाद लेकिने जाने पार सवाल ओट रहे हैं पीर रिपोर्ट सुराज एक्ष्ञा अनिल पहले आप से ही सवाल है आखिर तवादला तो सरकार की अपनी अधिकार शेतर है लेकिन इतनी मात्रा में तवादला कर देना ऐसे समय में जब करोना का हाहाकार पूरे देश, प्रदेश, दिश्वे में मचा हुआ है क्या इसको किस रूप में लेपे हैं अगर जिलों की संक्याही 28 है और ऐसे में 22 जिलों के कलेक्टर बदलिया है तो सवाल निशे तूर पर उठते हैं और विपक्ष सरकार की खामिया देखने के लिए लगातर तयार रहता है और यही कारण है कि इसको लेके हंगामा मचा है और चुकि कोरोना के दोरान यही सवाल इसी लिए उठ रहा है कि कोरोना से निपटने के लिए क्या तबादले एक मातर रास्ता हो सकते हैं और अगर है तो कैसे बविवस्ताह सुझे इगी जबकि बविपक्ष का यह लगातार मानना है कि इसे दिस्ता हैं नहीं सुधरी और यहीं कारण है कि आज तवादलों पर सवाल उठे हैं चली असमाल शार्थ पाक सिर्पाक से दोनों ही जुड़ गए हैं लेकिन इपार मनोज से पूछनेते हैं मनोज जब से भुपेज सरकार आई है तब से इतने बड़ी मात्रा में थोक बन तवादले इसके पहले भी है यह जैसे ही उनने सपत ली होगी निश्चित तोर पर इसके पहले बीजेपी की जवावट रही होगी तो उनने तवादले किये भी तो इतने मात्रा में एक साथ किये हैं क्या मनोज मरी आवाज आ रही जी सरकारी जी जी चले शुबरानी जी आपका बहुत बहुत स्वागत हमारे इसमें मनोज मैंने सवाल ये किया था कि जब से भुपेश सरकार आई है बीजेपी की सरकार गई भुपेश सरकार ने सपत ली उसके बाद से अभी तक क्या इतनी बड़ी मात्रा में एक साथ हाई एसों के थोकबन तवादले हुए है क्या जी दिखी जब मुख मंदी के रूप में भुपेश बगेल ने सपत ली तक नेकी कारणों से हमारे वगाद फिर मुनोजी से संपर्ट छूट गया है अनिर इतनी बड़ी मात्रा में मुझे नहीं लगता है कि जब से भुपेश सरकार पदश्ट हुई है उसके बाद से एक साथ इतने बड़ी मात्रा में हो जब कि 15 साल बीजेपी ने अपनी जवावट कर रश्की होगी यहीं करण है कि सरकार लगातार तबादली करें आपको ध्यान होगा 2019 में जब कॉंग्रेस की सरकार बनी भुपेश मुखमति के तोर पर उसके बाद से ही तबादले शुरू हो गए थे और उससमें यहीं माना जा रहा था कि सुभावे के 15 साल से बीजेपी के साथ संद रहा है तो बेरो किसी कहीं उस रंग में तो नहीं डल गई है और यह आरोप बिपक्स में रहते हुए कॉंग्रेस लगातार उस समय लगाती भी रही है तो ऐसे में सरकार का बदलना और अधिकारियों को चेंज करना एक सामान पक्रिया इसको कह सकते हैं हर राजिय में इस तरह की स्थियां बनती है इतनी बड़ी पात्रा में एक साथ हैसे समय में कॉरोना संकत हो नए अधिकारी आएगा नए चीज़ों को नए तरीकेश समझेगा सुआबे के एक दू दिन तो स्कूल लगेंगे तो यहीं करना बिपक्ष लगातार अब आरोप लगा रहा है हला बोल दिया पिछली बार भी यह आरोप लगे थे लेकिन अब एक साथ पचास से ज्यादा अफसरों के तवादले पिएच्ट्यू में भारी भारी फिर बता इंटेलियंस के एड़े जी को चेल्ज कर दिना यह कहीं नहीं बताता है कि सरकार ने पूरी तैयारी के साथ यह तवादले की है ऐसे में अगर बतों ले जाय जा रहा है उसकि पहले बिपक्ष के लगते रहे हों जैकि आमली इसके पहले बिपक्ष ही यह आरोप लगा रहे हुक कोट महत्या कर रहे हैं, अब ऐसी इस्किती में विवस्था करने वाला कौन, आखिर उस जिले का कलेक्टर ही सबसे बड़ा होता है, उसकी अपनी जबावट होती है, उसके अपनी निर्देश दिये जाते हैं, कि आपको इस तरह के विवस्था कर ली है, ऐसी इस्किती में एक सारे जितने भी कलेक्टर से जावज ज़्यादा कलेक्टरों को उल्होंने बदल दिया है, भूपे, मनोस, आप से मैंने सवाल किया था इसके पहले कि इतनी बड़ी मात्रा में जब से सरकार भूपेश सरकार आई हैं तो इतनी बड़ी मात्रा में एक साथ है, प्रसासनिक सर जरी हुई थी लेकिन वो भी इतनी बड़ी नहीं थी स्वभाविक तोर पर 15 साल पर यहां पर भाजपार की सरकार थी और उसमें यह था कि उसमें विपक्स के तोर पर कांग्रेस लगातार यारोप लगाती थी कि यहां पर प्रसासनिक आतंकवाद है ब्यूरोक्रेसी हावी है इस तरह कारोप लगाती थी और जाहिज तोर पर जब सरकारे बदलती हैं तो उनके अपने कुछ पसंद के अधिकारी होते हैं तो इसी विवस्था के ताहत काफी जीलों के कलेक्टर बदले गए थे लेकिन मुझे याद आता है कि उसमें 14-15 जीलों के कलेक्टर बदले गए है उसके बाद से एक साथ इतने कलेक्टर बदलना कलेक्टरों के अलावा जीलों पंचायत के सीयों बदलना इसके लावा मंत्राले में जो सचे इसकर के अधिकारी हैं उनके प्रभार बदला जाना तो निश्ची तोर पर ये काफी बड़ी संख्या में तबादला हुआ है क इतने बड़ी इत्यास में इस तरह से इतने बड़े तावाद में पहली बार हुए हलाकि सरकार का अपना ये अधिकार छेत्र होता है किसको रखना है किसको नहीं बदला जाना करोना का हाहाकार मचा हुआ है अभी यही बवस्था की जा रही कि किस तरह से करोना के पन अधिकारियों को बदल देना ये किस रणमीत के तहफ किया है आपने हाला कि आपके रणमीत होगी कुछ ने कुछ ने कुछ देखे तरह पाधी जी डेर साल हो गए मुख्यमंत्री जी ने पूरी सरकारी मश्टरी की समिच्छा की जे और किस अधिकारी की उप्योगिता क पत्राले में हैं ये सारी उनकी योगिताओं का आकलर करने के बाद ये बड़े पैमाने में ट्रांसपर किये हैं और जो करोना की बात कर रहे हैं करोना संकत से जूजने के लिए ये ट्रांसपर किये गए हैं आज चत्रिकार में समस्या दो है एक तो करोना के मरीजों की संख में जो प्रावाशी स्वर्मिक आ रहे हैं उनके स्वास की सुरक्षा करना और उनके रोजगार की व्यास्ता करना यह दो अहम प्रश्ण है जिसको लेकर हमारी सरकार चिंतित है मुख्यमंद्री बुपेश बगेर चिंतित है इजी को सब दृष्टी को रखकर सब के बारे में परफॉर्मेंस की पूरी समीचा करने के बाद ही उन्होंने इतना बड़ा फैसला किया है जहां तक जिलों की बात है जिलों में करोना से निपटने का जो सिस्टम बना हुआ है वो सिस्टम याधावाथ है जो भी क्लेक्टर जाएगा उसको देने का काम करना है तो इसमें को बडले होंगे, तो क्या ये जो सामाने तो एक बादला नियम भी होता है, तीन साल किसी भी आद SALG को दिया जाता है की apatाद के प्रें समीच्छाँ होती है तो एक 눈 ये उड़ता है कि है डेज साल लगा दी और लहांम को बैटर है कोल नहीं इसकी मिख्च्छा करने में दू तुर्वादी जी ऐसी बात नहीं है, असल में 15 साल में प्रदेश की प्रसास्ति किस्तिती दुरावस्ता में पहुंच गई थी, और स्लम भागी जंदा पार्डी के नेता ही स्विकार करते थे, कि रमान सी जी के आकरी कारिकाल में एक अधिकारियों का प्रसास्ति कातंग बात तो वो कात दॿऻ जीजीए ओएरे थी, भागी जीजिए, जीओ काम कर रहा था, आप काकस काम नहीं करेगा, इसने हम सवाल करेंगे जो सुर्णानि जीजी कह रहे हैं उससे कितना इतक काकस आते हैं? प्रसासनिक आतंगवाद एक सब्द कॉंग्रेस ने दिया था लेकिन अब राज्य में कॉंग्रेस की सरकार है तो उम्बीद की जा सकती जब विपक्षमेट की रूप में रहती हूँ कॉंग्रेस ने जो दीखा था कि किस तरह अधिकारी गवड़िया कर रहे किस तरह उनकी अ लिए आधिकारी चेंज की जा रहे हैं तो एक साथ इतले नहीं तबी किये जाना उचित होगा या उचित होता है 6-7 या दददस करके अगर अभिकाईयों को चेंज किया जाता तो मुझे लगता कि बिपक्ष को ये कहने का मुखा नहीं मिल पाथ था या बिपक्ष जो आरोप अब लगा रहा है उस आरोपों से कॉंग्रेस बच सकती थी कॉंग्रेस सरका लेकिन जो से हमने उसे सवाल किया सुन्दर बरल्यानी जी ने कहा कि हमने जेड़ साल तक समीच्छा की कौन अधिकारी बेहतर है कौन नहीं तो साथे-तीन साल में आप काम सारी कर लेंगे समीच्छा बहिह तक समय लगा दिया मुझे लगता है कि यह जवाब को वल्याने की ज़्यादा इस्पस्ट करेंगे लेकिन आप देखिए बीजेपी सासन जो 15 साल रहे उसमें जो अधिकारी पर आरोप लगते रहे उनको भी देखना हो बो अधिकारी क्या अब पूरी तरह लूप लाइन पड़े हुए या उनमे सरकार हमले का मौका ने दे तो इसे में फोक तबादे के लिए समाथ को खड़े है जैसा कि बरल्यानी जी बोल रहे हैं कि समीक्षा की भूपे सरकार ने कौन अधिकारी बहतर है कौन नहीं है तो डेर साल समीक्षा में लग गया है मनोज जी तो अब साहे तीन साल जब गया है, और कि एक लिए जाता है उनको डेर साल में ही चलता कर दिया तो कुछ ने कुछ कारण को होगा और वो उसको कितना पूरा कर पाते हैं इस अधार पर उनका परफॉर्मेंस सीट बनता है और यही कारण है कि मंद्रियों की और से जो पात बताई गई है वो यह कि मुख्यमंत्री ने सभी कलेक्टरों के काम काती समिक्षा की किन जीलों में साथ की उजनाएं सही दंग से है चोटे जीलों के अधी कलेक्टरों ने अच्छा परफॉर्म किया है तो उनको प्रमोट करके बड़े जीले देना था तो इस तरह है कि एक पूरी विवस्था पे काम किया था और उनका कहना है कि लंबे समय तक जो है आपड़ेवेशन के बाद जो है उनका परफॉर्में जिनको कलेक्टर बनाय गया है. कई लोग वेटिंग में थे. 2008 बैस के 2007 बैस के लोग अभी तक कलेक्टरसिट नहीं पाय थे. यह और दूसरे trainee बतायएards कि कुछ लोग को बैस शूटा हुआ था जिनको अभी तक ग्लेक्टर नहीं बनाय गया था. उनको भी में बदलने के पीछे की इस्तिती जो है और खातर पर ऐसे समय में जब पूरे शासन और प्रसासन में बैठे हुए लोग कुरोना के संक्रमन को रोकने के लिए जो है दिन रात मेहनत कर रहे हैं बैठी मनोच आज हमारे और आपके बीच में बल्यानी जी के पिच हो रहा है उसमे करोना का गरहन लग जा रहा है RIGHT अहसे समय में डेर साल आप tenha समीक्रा में लगा दिया तो आप काम कप करेंगें और जिन लोगों को पहले कलेक्टर बनाया था उनको वापस ले आए, ज्यादा तर लोगों को, तो क्या वो सक्षम नहीं थे? कि अधिकारी की छंता का अधिक्तम उप्योग हो सके, उस दिस्टि को लेकर, भूपेश भगी जी नहीं थे? करोना संकट में भी पुरे हिंदुस्तान में चत्रिकर अकेला राज्य है यहां करोना के चलते किसी की मौत नहीं हुई तब को इलाज की सुईदा मिली राजी स्रमिकों के लिए अच्छा इंद्रियाम किया जा रहा है अब बागी राज्यों की तुलना में लेखेंगे चत्रि इस बात करेंगे हलाकि आपने कहा है होना भी नीची है मौत लेकिन ये आपका कर्तब्य है ये इस पे आपको गर्म नहीं होना चाहिए कर्तब्य है आपका कि किसी भी मरीज सरकार का कर्तब्य होता है कि किसी भी मरीज की मौत नहों जी संद्राइणी साब निश्फ हम आ आ ग अबाजा रही है आपको सुनारी जी? जी टृपाडी जी बिल्कुल आ रही है जी तो बाजानी जी ने बहुत अच्छा समीख्चा की है कि अभी तक देड़ साल लगभग 20 महीने में कौन सा अधिकारी बेहतर है, कौन नहीं है काम करने लायक है नहीं करने लायक है इसकी समीच्छा उन्होंने कर दी है साथ में करोना का अपना सिस्टम की कैसे जी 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 और जिस तरह से बल्लियानी जी कह रहे हैं कि समीच्छा की है वागे काम करेंगे तो लगता है उनका मन आगे भी पांग साल चुनके आने का है तबादला उद्योगी चला रहे मैंने मैंने दो दो मेहनों में S.P. बदले गए, कलेक्टर बदले गए ये इनकी प्रशादनी के उस्ता और किसी भी राज़ में भारतवर्ष के किसी भी राज़ पे आप निगाह डाले कोरोना से अधिकारी के माद्यम से दो मेहने काम चल रहा है जिस अधिकारी ने जहां पे बैठ के व्यवस्ताइं संभाली मैं वरल्यानी जी की बात को आगे बढ़ाता हूँ ये खुद कह रहे हैं कि हमने कंट्रोल पाया तो उनका प्रुस्कार दिया गया सारे अधिकारियों को अटा के और जैसे हटाने की सुगमाट दो-चार दिन से चल रही थी लगातार कोरोना के मरीज बढ़ रहे हैं लगातार और जिस प्रकार से प्रवाजी मजदूरों की व्यवस्ता की बात करते हैं सबसे बत्तर रिष्टिती में कि अमनों लोग मारे जाहिए करण कहीं तु हमारे गएं कोई आप़स्ता के कारण वूस्ता किया हो किसी ने यह इस प्रकार की कॉरंटाइन व्यवस्ता है इनके इस्कूलों को इन्होंने अधिक्रान करके स्मिरानीजी ए आपने सभल उठाया है कि से मेरा सवाल सब्सक pensar थे की है सब्सक्रासाइब सब्सक्राइण स gallon गड़े खुरोना से लिगत थे कि यहां पर मरीजों की संख्या बढ़ेगी लेकि शासन ने कोई व्यवस्ता नहीं की तरिपाटी जी बहुत बत्तर इस्टिती है। मदार वहां के जीला कलेक्टर का होता है उनके दिदेश के होते हैं। ऐसे इस्टिती में उन्होंने उन्होंने देखा होगा कि सही व्यवस्ता नहीं कर पा रहा है। जो अधिकारी उसका इस्थानंत्रन कर दिया तिसमें आप एक तरफ सवाल उठाते हैं। रनिल एक तरफ बिपक्ष तो बिपक्ष है। एक तरफ कायती है विवस्ता नहीं है दूसरी तरफ अगर बिवस्ता बनाने के लिए सरकार कोई कदम उठाती है तो उसके भी सवाल ख़़ा होता है। बिपक्ष का काम ही है कि सरकार की बारीक चीजों पर या बारीक निरणे पर नजर रखना और मुझे जहां तक पता चला है कि अगर बिवस्ता का पूरा जिम्मा किसके ठीक है विवस्ता का पूरा जिम्मा किसके ठीक है किसके सर ठीक राफूरता है क्लेक्टर के क्योंकि उन्होंने सही धंसे जहांट नहीं की सही विवस्ता नहीं की अब ऐसे सिपी में कलेक्टर और प्रसास्री का धिकारी जो राज प्रसास्री का धिकारी भी हैं उनको अगर सरकार बदल करके विवस्ता ठीक करने का प्यास कर तो इसमें भी आप समार उठा रहे हैं सुदर्ण साब मेरी आवाज आ रही सुदर्ण साब आवाज आ रही लगता है आज बाते में करोना का कहार हमारे सुराज अस्तर्स के लीज लाइन पे हो गया है अजिल आप अपनी बात पूरी कर रहे थे आप कहरे थे कि विपक्ष का सवार उठाने का ही काम रहे गया लगता है विपक्ष अपनी भूम का है और सरकार को अब ये बताना पड़ाएगा जैसा आप कह रहे थे कि अगर जिलों में इस तरह की दिक्कत है तो ऐसा तो नहीं कि सरकार पहले सभी जिलों की समिक्षा एक साथ दिन भर करें और एक साथ बिलकुल फाइल लंबी मोटी बनाने के बाद फिर उनके तबादने करें बनेश पर इसके अगर जिले बाई समिक्षा करते हैं अगर लगता कि अधिकारी यहां गलत है तो उस जिले में उस अधिकारी को चैंज करते जाते हैं तो उसका मेसेज अगले जिले के जो अधिकारी है उनको अच्छा मेसेज जाता कि वही सरकार सक्त है लेकिन आपने अगर एक साथ सारे 22 जिलों के कलेक्टर 28 में से बदल दिये तो इसका मेसेज किसको हमान लेग ले दिया तो ऐसे में यहीं करना है कि पिपक्ष सवाल उठा रहा है और सरकार अब यह बताने के कोशिस कर रही कि वो जो तबादला नीती भी बनी हुई है हर सरकार की तबादला नीती होती है तबादला नीती होती है अधिकारियों को भरोसा भी दिलाए जाता है लेकिन उसके अनुरूप तवादले होते हैं ये एक बड़ा सवाल है इस पर प्रसासनिक आयोग भी जो बहरा सरकार के बने थे या राज्यों की रिपोर्ट्स भी पेंडिंग पड़ी हुई है इसलिए ये आरोप बीच में लगते रहते हैं कि प्रसासनिक आतंकवाद कॉंगरेस ने रहते हुए बिपक्ष में रहते हुए लगाए थे यही आरोप अब मौका बीजीपी को मिला है वो लगा रहे है चलिए आज करोना के कहर ने हमारे इस पूरे प्रोग्राम में अपना कहर ढ़ा दिया है सुन्धरानी जी आप सायद नहीं सुर पा रहे हैं लेकिन क्योंकि हमारे साथ जुड़े थे आपका बहुत दनवा जुड़ने के लिए वरल्यानी जी आपका भी और मनुस आपका भी हमारे इस खास कारिकर में आप लोगों ने सिरकत दी तो कलेक्टरों के तबादले को सरकार भले है रूटीन पर क्या बता रही है लेकिन कहीं न कहीं इसके पीछे करोना भी बड़ी बज़ा है जानकारी के मताबिक इस महामारी से निपटने में बेहतर रजल्ट ना देने को एहम बज़ह माना गया है प्रजेश में कुछ सचियों के प्रभार मंत्रों की मांग पर बदले गये हैं ये सचियों अपने काम में गंभीरता नहीं दिखा रही है इस बडलाओं ने आई इसके साथ ही राज प्रशास्तिक सेवा के अपसरों को भी एक्टाय किया है कुछ को नई जिन्मेदारियां भी दी गई क्योंकि ये सब कुछ करोना संकट की बीश हुआ है ऐसे में बीजेपी इस पर सवाल उठा रही है हलाकि बीजेपी को ये नहीं भोलना चाहिए कि जब वो साल दोजातीन में सट्था में आई थी तब उसने भी ठोक बन तवाद लेकिये थे अब ऐसे में जब कांग्रेश सट्था में है तो वो अपने हिसाब से अजिकारियों के अदला बदली तो करेगी प्रवाद सट्था के बाद आब रूख करते हैं मध्यप्रेश की जहाँ 24 सीटों पर उप्चुना होना है लिहाजा अब बात सट्था के संग्राम के